जय हिंद दोस्तों, आज हम बात करेंगे देश की 15वीं राष्ट्रपति और देश की पहली आदिवासी राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के बारे में और उनका इतिहास पूरा तरीका से समझेंगे, किस तरह का बैकग्राउंड रहा है, बचपन से लेकर राष्ट्रपति बनने तक का पूरा इतिहास को समझेंगे और कितना मुश्किल भरा इनका जीवन रहा है, उन सभी बातों को समझने का प्रयास करेंगे। ये हम सबके लिए प्रेरणा का भी स्रोत है। जब इनका पूरा बैकग्राउंड को समझेंगे तब आपको समझ में आएगा कि इतिहास में एक कॉमन व्यक्ति जिसका कोई पहचान नहीं था, जो ग्राउंड लेवल से उठकर और भारत की पहली महिला राष्ट्र, दूसरी महिला राष्ट्रपति और देश की पहली आदिवासी राष्ट्रपति बनने का गौरव प्राप्त की है। तो इनका पूरा जो स्थिति रहा है उन सभी बातों को हम समझने का प्रयास करेंगे और डिटेल से समझेंगे कि एक शिक्षक के रूप में कार्य प्रारंभ करने के साथ ये भारत की राष्ट्रपति कैसे बन गई, तो पूरा डिटेल से हम यहाँ पे समझेंगे। तो देखिए, सबसे पहले इनका इतिहास समझते हैं। तो पहला अगर देखेंगे तो इनका जन्म कहाँ हुआ था, तो इनका जन्म जो है वो कहाँ हुआ था, तो उड़ीसा राज्य में हुआ था, जो झारखंड राज्य का पड़ोसी राज्य ही है। उड़ीसा राज्य में हुआ था, जो बिहार से कटकर अलग हुआ था 1936 ईस्वी में 1 अप्रैल को बिहार राज्य से अलग हुआ था। कौन? उड़ीसा। तो उसी राज्य में इनका जन्म हुआ था, किनका? द्रौपदी मुर्मू का जन्म हुआ था। तो आप लोग लिखते भी चलेंगे, जो स्टूडेंट है, पढ़ने वाले हैं, वो इस बातों को लिखते हुए चलेंगे और समझते हुए चलेंगे, क्योंकि बहुत ज़रूरी होगा। अगले 5 साल क्या पूरा इतिहास जब तक रहेगा ये नाम हमेशा आपको कहीं भी काम देगा कि भारत की पहली आदिवासी राष्ट्रपति कौन बनी है, तो द्रौपदी मुर्मू बनी है। और देश की दूसरी राष्ट्रपति जो बनी है मतलब महिला में, तो ये द्रौपदी मुर्मू है। तो इनका पूरा इतिहास रहेगा जब तक ये भारत है, जब तक हम और आप हैं, तब तक के लिए इतिहास बन गया। तो कुल मिलाकर हमको क्या करना होगा कि एक एक, एक चीज़ों को लिखते हुए चलना होगा और सब कुछ समझते हुए भी चलना होगा। तो देखिए, इनका जन्म जो है उड़ीसा में हुआ था। उड़ीसा का एक मयूरभंज जिला है, मयूरभंज जिला में इनका जन्म हुआ था। और इनका जन्म अगर देखा जाए तो 20 जून उन्नीस सौ अंठावन ईस्वी को हुआ था। 20 जून उन्नीस सौ अंठावन ईस्वी को मयूरभंज जिला में इनका जन्म हुआ था, उड़ीसा के क्षेत्र में। और ये संथाल परिवार में जन्म ली थी। तो ध्यान में रखिएगा, एक संथाल जनजाति होता है, तो उस जनजाति में इनका जन्म हुआ था द्रौपदी मुर्मू का। और ये कहाँ हुआ था, तो मयूरभंज में हुआ था। बहुत इंपॉर्टेंट यहाँ से पूछा जा सकता है प्रश्न। और ये उड़ीसा के क्षेत्र से अगर देखा जाए तो इनडायरेक्टली देखा जाए तो ये दूसरी राष्ट्रपति होगी। इसके पहले बेबी गिरी उड़ीसा के क्षेत्र से राष्ट्रपति रह चुके हैं, उसके बाद ये रहेगी कौन, द्रौपदी मुर्मू। तो इनको थोड़ा सा ध्यान में रखना है, ये संथाल परिवार से आती है। और अगर 20 जून उन्नीस सौ अंठावन में इनका जन्म हुआ है तो इस तरह से अगर आप देखेंगे तो स्वतंत्र भारत में जन्म लेने वाली पहली राष्ट्रपति होगी ये। स्वतंत्र भारत में जन्म लेने वाली पहली राष्ट्रपति कौन है, तो द्रौपदी मुर्मू है। इसके पहले जितने भी राष्ट्रपति हुए हैं भारत में, वो सब भारत के जब स्वतंत्रता से पहले जन्म लिए थे, मतलब उन्नीस सौ सैंतालीस से।
पहले जन्म हुआ था, लेकिन ये पहली महिला राष्ट्रपति या पहली राष्ट्रपति हैं जिनका जन्म जो है वो स्वतंत्र भारत में हुआ है। मतलब जब भारत स्वतंत्र हुआ था उनके उसके बाद इनका जन्म हुआ है। तो इसको थोड़ा सा आप ध्यान में रखिएगा क्योंकि यहाँ से प्रश्न पूछा जाएगा। और इस तरह से देखा जाए तो ये स्वतंत्र भारत में जन्म लेने के साथ साथ में ही ये भारत की सबसे युवा राष्ट्रपति बनी है। अभी चौंसठ वर्ष की उम्र में ये राष्ट्रपति बनी है। तो आप यह ये भी बात को ध्यान में रखिएगा कि स्वतंत्र भारत में जन्म ली और ये स्वतंत्र भारत में जन्म लेने के साथ साथ में मतलब भारत की सबसे युवा राष्ट्रपति भी कौन है, तो ये द्रौपदी मुर्मू बनी है। तो ये सब भी बात थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा। अब यहाँ पे बात आता है कि जन्म लेने के बाद देखा जाए तो ये बढ़ी आगे, तो जब बड़ी हुई तो इनका जब विवाह हुआ तो विवाह इनका श्यामचरण मुर्मू के साथ हुआ था, ठीक है। श्यामचरण मुर्मू के साथ जब विवाह हुआ तो इनके दो बेटे हुए और एक बेटी हुई। लेकिन क्या हुआ कि दुर्भाग्यवश जब इनके बेटे बड़े हुए तो 2009 ईस्वी में इनके छोटे बेटे का मृत्यु हो गया, निधन हो गया। इसके बाद जब ये देखा जाता है तो डिप्रेशन में चली गई थी, मतलब जब बेटा का निधन हो गया तो उसके बाद ये डिप्रेशन में चली गई थी। लेकिन जब तक ये अपना दर्द को भुला पाती तब तक 2013 ईस्वी में सड़क दुर्घटना में इनके बड़े बेटे का निधन हो गया, इनका बड़ा बेटा का निधन हो गया। तो ये और डिप्रेशन में चली गई थी, लेकिन अपने आप को संभाल नहीं पा रही थी। और जब तक ये दर्द कम होता तब तक 2014 ईस्वी में इनका पति श्यामचरण मुर्मू का निधन हो गया। जब इनका पति का भी निधन हो गया तो पूरी तरीक़ा से जो घर का लोड होता है वो द्रौपदी मुर्मू के ऊपर में आ गया। तो द्रौपदी मुर्मू को एक वहाँ पे देखा गया कि स्थिति बहुत ख़राब हो गया था घर की स्थिति, इसे चलाने के लिए और अपनी बेटी को आगे तक की शिक्षा देने के लिए ये शिक्षक के रूप में अपना पहला कार्य प्रारंभ किया था। मतलब ये शिक्षक बनी और बच्चों को पढ़ाना चालू की थी। देखा जाए तो ये रमा एक महिला कॉलेज है, रमा देवी महिला कॉलेज, वहाँ से इन्होंने ग्रेजुएशन बीए की पढ़ाई की। और उसके बाद देखा जाए तो सबसे पहले एक उड़ीसा सरकार में सिंचाई विभाग में एक कर्मचारी के रूप में अपना कार्यभार संभाली थी। तो ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि सबसे पहले उड़ीसा सरकार में क्या की थी, तो उड़ीसा सरकार में सबसे पहले सिंचाई विभाग में एक कर्मचारी के रूप में, एक क्लर्क के रूप, रूप में अपना कार्यभार संभाली। उसके बाद मतलब ये आगे बढ़ी, मतलब अपना दुख दर्द को भूलने का प्रयास किया और आगे बढ़ी। और आगे बढ़ने के बाद सबसे पहले उन्नीस सौ संतानवे ईस्वी में इन्होंने क्या किया कि एक नगर पालिका का जो चुनाव होता है, नगर पालिका का जो चुनाव होता है, रायरंगपुर से ये चुनाव लड़ी उन्नीस सौ संतानवे ईस्वी में। उन्नीस सौ संतानवे ईस्वी में सबसे पहले ये चुनाव लड़ी थी, नगर पालिका का चुनाव लड़ी और वहाँ से नगर पालिका से ये चुनी गई। और चुनाव जीतने के बाद रायरंगपुर से जब चुनाव जीतने के बाद वो फिर राजनीतिक करियर यहाँ से शुरुआत करती है। मतलब उन्नीस सौ संतानवे ईस्वी में रायरंगपुर से जब चुनाव जीती तो जीतने के बाद यहाँ से इनका राजनीतिक करियर का शुरुआत होता है। फिर इसके बाद ये पीछे मुड़कर कभी देखी नहीं। आगे फिर 2000 ईस्वी में जो उड़ीसा विधानसभा चुनाव लड़ी और जीत दर्ज की और फिर उड़ीसा सरकार में ये मंत्री का पोस्ट पर गई और मंत्री का पोस्ट को भी बेखूबी से निभाया। और 2007 ईस्वी में इनको उड़ीसा सरकार के द्वारा और उड़ीसा विधानसभा के द्वारा बेस्ट विधायक पुरस्कार के लिए इनको नीलकंठ पुरस्कार दिया गया। उड़ीसा में नीलकंठ पुरस्कार दिया जाता है बेस्ट विधायक को। तो 2007 ईस्वी में इनको उड़ीसा सरकार के द्वारा बेस्ट विधायक का पुरस्कार दिया गया, नीलकंठ पुरस्कार दिया गया। फिर इसके बाद ये आगे बढ़ती रही, बढ़ते रही और उसके बाद आगे जब बढ़ी तो बहुत सारा डिपार्टमेंट मिला इनको अपना क्षेत्र में विकास करने के लिए। जैसे वाणिज्य मंत्रालय इन, इनके पास आया, इनके पास सड़क मंत्रालय आया, फिर उसके बाद परिवहन मंत्रालय, सड़क मंत्रालय वही हुआ, मत्स्य पालन मंत्रालय आया। इस तरह से बहुत मंत्रालय का ये मंत्री बनी और मंत्री बनने के साथ साथ उस क्षेत्र का पूरा विकास की, मतलब अपनी कर्मनिष्ठा और ईमानदारी से अपना पद को निभाया और आगे की ओर बढ़ी। बाद में देखा जाता है तो 2015 ईस्वी में बीजेपी का जब सरकार हुआ करता था तो उस समय इनको झारखंड की पहली महिला राष्ट्रपति बनने का गौरव प्राप्त हुआ। 2015 ईस्वी में झारखंड की पहली महिला राष्ट्रपति, ओ सॉरी, महिला राज्यपाल बनने का गौरव प्राप्त हुआ। और ये महिला राज्यपाल जो बनी, अगर देखा जाए तो झारखंड के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होगा, क्योंकि ये झारखंड के इतिहास में नौवीं राज्यपाल बनी और ये पहली राज्य की राज्यपाल बनी और सबसे लंबा कार्यकाल पूरा करने वाली भी राज्यपाल बनी। देखा जाए तो झारखंड की राज्यपाल के रूप में इन्होंने पहला जो कार्यभार संभालने का काम 18 मई, जो 18 मई 2015 ईस्वी को किया था, मतलब कार्यभार 18 मई 2015 ईस्वी को प्राप्त की थी। और इसके बाद 6 जुलाई 2021 ईस्वी तक ये अपना पदभार संभाली, मतलब लगभग छः सालों तक ये झारखंड की राज्यपाल रही और सबसे लंबे समय तक झारखंड की राज्यपाल रहने वाली पहली मतलब राज्यपाल बनी है और राज्य की पहली महिला राज्यपाल भी बनने का गौरव प्राप्त की। तो इस तरह से इनका सफ़र जो है वो आगे बढ़ते रहा और आगे बढ़ते हुए इसके बाद ऊंचाइयों तक गया। वैसे झारखंड की पहले अगर देखेंगे तो सबसे पहले राज्यपाल कौन थे, तो प्रभात कुमार थे और इनके बाद द्रौपदी मुर्मू के बाद झारखंड के राज्यपाल बने कौन, तो रमेश बेस बने थे, जो छत्तीसगढ़ से संबंधित है रमेश बेस वो बने थे। हालांकि इसके पहले वो त्रिपुरा के राज्यपाल थे, तो उनको ये दसवें राज्यपाल के रूप में यहाँ पे द्रौपदी मुर्मू के बाद नामित किया गया। अभी राज्यपाल दसवें कौन है झारखंड के, तो रमेश बेस हैं। तो इस तरह से इनका देखेंगे तो करियर आगे बढ़ते रहा। कुछ एक्स्ट्रा जो फैक्ट बताते हैं वो काम का ही है, मतलब अगर पूछ दे गलती से कि कहाँ की राज्यपाल थी तो झारखंड की राज्यपाल थी।
और इसके बाद झारखंड के राज्यपाल कौन बने, अगर ऐसा क्वेश्चन पूछ देता है तो थोड़ा सा परेशानी बढ़ सकता है। तो इसीलिए थोड़ा सा इसको ध्यान में रखिएगा कि रमेश बेस इनके बाद भारत झारखंड के राज्यपाल बने, ठीक है। उसके बाद अगर हम देखेंगे तो द्रौपदी मुर्मू का सफ़र आगे की ओर बढ़ते रहा और आगे जाकर देखा जाए तो एनडीए सरकार ने इनको राष्ट्रपति पद के लिए मतलब उम्मीदवार चुना। एनडीए सरकार ने मतलब क्या किया कि राष्ट्रपति पद के लिए इनको उम्मीदवार के रूप में नामित किया। उसके बाद ये सुर्खियों में रही। वैसे मतलब जैसे ही इनका नाम का घोषणा हुआ था राष्ट्रपति के लिए, वैसा ही मान लिया गया था कि राष्ट्रपति अगली मतलब द्रौपदी मुर्मू ही होंगी। लेकिन एक नाम मात्र का जो वोटिंग होता है, मतलब वोटिंग हुआ और काउंटिंग हुआ, वो एक औपचारिकता था। लेकिन राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के नाम नामित होने के साथ ही इनके साथ राष्ट्रपति जुड़ गया था। और बहुत उत्साह की बात है कि ये फाइनली जो है वो राष्ट्रपति भारत की बनी। भारत का जब ये राष्ट्रपति बनने वाली पहली महिला आदिवासी राष्ट्रपति होगी, जो मतलब भारत के इतिहास में ऐसा पहला बार होगा कि कोई आदिवासी राष्ट्रपति जो पहला नागरिक के रूप में देश में सामने आएगी, ये मतलब पहली बार देखने को मिला है। मतलब अगर इनका चुनाव का बात करें, जिसके लिए हम वीडियो को रोके हुए थे, कहने का मतलब है कि इसके पहले भी हम बोल सकते थे कि भारत की राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ही होंगी, लेकिन ये बात केवल हम इसीलिए रोक रहे थे कि आखिर वोटों से जीतेगी तो कितना वोटों से जीतेगी। नज़दीकी प्रतिद्वंदी जो जसवंत सिन्हा थे कांग्रेस के तरफ से प्रतिनिधि, और कांग्रेस कांग्रेस के गठबंधन की तरफ से देखा जाए तो एक प्रकार से थे। तो कहने का मतलब वो अगर देखा जाए तो वो कितना वोटों से हारे हैं उसको भी जानना बहुत ज़रूरी है। देखिए अगर देखा जाए तो राष्ट्रपति का जो वोटों का जो गिनती होता है तो वोट वैल्यू उसका इम्पोर्टेंट होता है। तो जो टोटल वोट वैल्यू कितना था राष्ट्रपति चुनाव के लिए, तो जो टोटल वोट वैल्यू था दस लाख छियासी हज़ार चार सौ सैंतीस था, दस लाख छियासी हज़ार चार सौ सैंतीस था, जिसमें से मतलब जीत के लिए पाँच लाख तैंतालीस हज़ार दो सौ सोलह वोटों की ज़रूरत था। जो पाँच लाख तैंतालीस हज़ार दो सौ सोलह वोट लाता वो जीत जाता। लेकिन अगर देखा जाए तो द्रौपदी मुर्मू के पक्ष में दो हज़ार एक सौ इकसठ वोट पड़े, दो हज़ार एक सौ इकसठ वोट पड़े, जिसका वैल्यू जो था वो पाँच लाख सतहत्तर हज़ार सात सौ सतहत्तर था, पाँच लाख सतहत्तर हज़ार सात सौ सतहत्तर था। और जो जयंत सिन्हा, सॉरी जसवंत सिन्हा, जयंत सिन्हा तो उनके बेटे हैं, जो जसवंत सिन्हा को वोट पड़ा वो कितना था, तो उनका वोट वैल्यू अगर देखा जाए तो वो कितना था, तो दो लाख इकसठ हज़ार बासठ था। और अगर देखा जाए तो कुल वोट उनको पड़ा था मतलब दस सौ अंठावन वोट पड़ा था, दस सौ अंठावन वोट उनको पड़ा था, लेकिन वैल्यू जो था वो दो लाख इकसठ हज़ार बासठ वोट उनको पड़ा था। तो इस तरह से देखा जाए तो बहुत अधिक अंतर से मतलब जीत दर्ज की है द्रौपदी मुर्मू। और जनजातीय क्षेत्र से बहुत अच्छी अधिक इनको मतलब सपोर्ट मिला।
और पूरा तरीका से देश के लिए एक गौरव की बात है कि जो ग्राउंड लेवल, जो मेरे देश में बहुत पिछड़े हुए जनजाति भाई हैं, उनके लिए एक बहुत अच्छा बात है कि उनको कोई देखने वाला, कोई समझने वाला सब सर्वोच्च पद पर नामित हो सकता है, तो वो क्यों नहीं आगे अच्छा कर सकते हैं। तो ये बहुत अच्छा खबर है मतलब देश के लिए, और देश के सभी वर्गों को एक साथ लेकर चलने का मतलब ये संकेत करता है कि देश का जो सरकार है या देश को एक साथ लेकर और सभी के साथ कोई भेदभाव नहीं, सब बढ़ सकते हैं, सब अच्छा कर सकते हैं, ये संकेत करता है ये राष्ट्रपति के रूप में नामित होने के बाद और राष्ट्रपति बनने के बाद। तो देश की जो पहली आदिवासी महिला राष्ट्रपति हैं, इनको हम सब लोग की तरफ से ढेर सारी शुभकामनाएं। लेकिन एक बात यहाँ पर समझने वाला ये होता है कि द्रौपदी मुर्मू के बारे में तो हम पूरा डिटेल्स देख ही लिए कि जिस तरह से उनका करियर रहा है वो पूरा हम देख लिए, लेकिन इनकी बेटी के बारे में भी जो एकमात्र इनके परिवार के मेंबर के रूप में इनकी बेटी अभी हैं इनके साथ, तो उनके बारे में भी जान लेते हैं, क्योंकि ये झारखंड के प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए बहुत महत्वपूर्ण होगा। क्योंकि ये इनकी बेटी का जो विवाह हुआ है वो गणेश नाम के व्यक्ति के साथ झारखंड के क्षेत्र में ही हुआ है। ये रांची में रहती हैं अभी। द्रौपदी मुर्मू की बेटी जो इनका नाम है इति, इति मुर्मू, ये कहाँ रहती हैं? तो ये झारखंड में ही रांची में रहती हैं। गणेश के साथ इनका विवाह हुआ है और इनकी भी एक बेटी है, मतलब इनका नाम है आद-, मतलब ये आद्याश्री। तो आद्याश्री इनकी बेटी है, मतलब द्रौपदी मुर्मू की बेटी कौन है? तो इति मुर्मू। और इति मुर्मू की ये भी एक बेटी है, कौन? तो ये आद्याश्री है। देखिए झारखंड के प्रतियोगी परीक्षाओं में कुछ भी नहीं कहा जा सकता है, क्या पूछ देगा, इसीलिए झारखंड के प्रतियोगी परीक्षा वाला लोग ये ज़रूर याद रखिएगा। जब, जब डोनाल्ड ट्रंप हुआ करते थे, मतलब राष्ट्रपति हुआ करते थे अमेरिका के, तो उनकी बेटी का नाम इवांका, मतलब उनका बेटी का जो है नाम था इवांका ट्रंप, उनकी पत्नी का नाम था मेलानिया ट्रंप। तो जब ये पूछा जा सकता है एग्जाम में, तो ये क्यों नहीं पूछा जा सकता है कि जो अभी वर्तमान में भारत के राष्ट्रपति हैं उनकी एक बेटी का नाम क्या है, इति मुर्मू, और उनकी जो बेटी है वो आद्याश्री हैं, और उनके हस्बैंड मतलब जो उनकी बेटी है द्रौपदी मुर्मू की, उनका नाम है गणेश, और वो रांची में रहते हैं। तो झारखंड के प्रतियोगी परीक्षाओं में कम से कम ये बात पूछा जा सकता है। तो इस तरह से थोड़ा इसको बात को ध्यान में रखिएगा। और ये महिलाओं के लिए नहीं, पूरा देशवासियों के लिए ये गौरव की बात है कि जो संकट में रहने के बाद भी, इतनी परिस्थितियों को झेल कर भी मतलब हार नहीं माना और ज़िंदगी में जो सफ़र इन्होंने प्रारंभ किया उसे पीछे मुड़कर नहीं देखा और देश की प्रथम नागरिक के रूप में अपने आप को लाने का प्रयास की। और उसके बाद ये जो गौरव का बात होता है वो हम सबको प्रेरणा देता है कि कभी भी किसी भी कंडीशन में कोई भी मुसीबत आए तो घबराना नहीं चाहिए, उसे डट कर सामना करना चाहिए और उसके बाद ही आपको सफलता मिलेगी। तो आई होप आप सबको राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के बारे में जितनी भी जानकारी था, एक शिक्षक से लेकर एक राष्ट्रपति तक का सफ़र का हम बताने का प्रयास किए। अगर अच्छा लगा हो तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा उस मतलब राष्ट्रपति के लिए जिन्होंने अपने जीवन में संघर्ष किया, उनके लिए तो एक लाइक बनता है। बाकी अगर अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। चलिए फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।